हेलो बच्चों, मैं Satyendra singh. आज हम लोग देखेंगे class 12th physics का पंद्रह पार्ट, लेक्चर नंबर पंद्रह। इसमें हम लोग आज देखेंगे, अ, पिछले क्लास में हम लोगों ने देखा था कि रेखीय आवेश वितरण, पृष्ठीय आवेश वितरण और आयतन आवेश वितरण। आज हम देखेंगे इसी जो कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, सतत आवेश वितरण है, इनमें तीन आते हैं, रेखीय आवेश वितरण, पृष्ठीय आवेश वितरण और आयतन आवेश वितरण। इन तीनों के कारण जो लगने वाला बल है, कूलाम बल या वैद्युत बल और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इन दोनों को हम लोग देखेंगे। आइए एक बार थोड़ा कुछ छोटी-छोटी चीजें समझ लेते हैं फिर से। हम लोगों ने देखा था कि एक पॉइंट चार्ज है, दो पॉइंट चार्ज है और ये एक दूसरे से आर दूरी पर अगर रखे हैं, ये Q1 आवेश, ये Q2 आवेश एक दूसरे से आर दूरी पर रखे हैं, तो इन पे एक बल लगता था जिसका मान था one by four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर. ये हम लोगों ने देखा था। और हम लोगों ने देखा था कि ये एक आवेश है Q, और यहाँ से अगर आर दूरी पर एक बिंदु हम P लेते हैं तो यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी, तो वो हम लोगों ने देखा था one by four pi epsilon naught Q by R square. ये हम लोगों का फार्मूला था। ठीक है बच्चों, हमने कहा था कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता वही होता है जो वैद्युत बल का मान होता है। मतलब एकांक आवेश पर अगर हम जो बल प्राप्त करते हैं, लगने वाले बल को ही हम लोग वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। हमने देखा था हर आवेश का अपना एक क्या होता है, रेंज होता है, फील्ड होता है, जिसे हम वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। और उस वैद्युत क्षेत्र में उसका कारक कौन होता है, वैद्युत बल रेखाएं होती हैं, ठीक है, या वैद्युत क्षेत्र रेखाएं होती हैं जो अदृश्य होती है, काल्पनिक होती है, जिसे हम देख नहीं सकते, लेकिन इनके इफेक्ट को हम क्या करते थे, अनुभव जरूर करते थे। ठीक है, ये हम लोगों ने देखा। ये जो लगने वाला बल है वैद्युत बल, ये पॉइंट चार्ज के लिए है, याद रखिएगा। ये जो कूलाम का नियम है ये पॉइंट चार्ज के लिए है। पिछले क्लास में हम लोगों ने कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन देखा। कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या था कि देखिए बच्चों, कोई भी अगर मान लो ये एक तार है, एक वायर है, तो यहाँ पर अगर आवेश ऐसे फैला है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। ये आपका एक सतह है, इस पर आवेश अगर ऐसे फैला है तो हम इसे कहेंगे कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब सतत आवेश वितरण। ठीक है बच्चों, थोड़ा इंग्लिश वर्डों पे ज्यादा जोर देते हैं क्योंकि आगे चल के यही सब आपके काम में आने वाला है। हमारे पास एक आयतन है, ये एक घनाभ है, या घन ले लेते हैं, तो इसके पूरे सतह पर अगर आवेश ऐसे हर जगह फैला है तो उसे हम कहेंगे सतत आवेश वितरण।
ठीक है बच्चों, तो इन सब के सब स्ट्रक्चर में आवेश वितरण है, लेकिन अब ये रेखा में है, लाइन में है, इसलिए हम इसे कहेंगे रेखीय आवेश वितरण। इसे हम कहेंगे ये पृष्ठ पर है, सरफेस पर हम इसे पृष्ठीय आवेश वितरण कहेंगे। ये पूरे आयतन पे है, हम लोग आयतन आवेश वितरण कहेंगे। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया कि नहीं? ये हम लोग पढ़े हैं। और इन्हीं आवेश का हम लोगों ने देखा है कि इन्हीं के कारण जो डेंसिटी होता है, घनत्व होता है, तो यहाँ पर हमने देखा था क्यू बाई एल देखा था, यहाँ पर सिग्मा बराबर हम लोगों ने क्या देखा था, क्यू बाई ए देखा था, यहाँ पर रो बराबर हम लोगों ने क्यू बाई वी देखा था। जो बच्चे अगर इस क्लास को आज पहली बार देख रहे हैं तो पहले आप प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से पिछले क्लास को आप अटेंड कर लीजिए, देख लीजिए लेक्चर्स को, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है बच्चों, अब हम लोग देखते हैं आज हम लोग को क्या देखना है। ये जो आवेशों के कारण, दो बिंदुवत आवेश के कारण वैद्युत बल था, ये हम लोगों ने देखा। अब हम देखेंगे कि इस सतत आवेश वितरण के कारण जो लगने वाला वैद्युत बल है या वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो कितना होगा। ठीक है बच्चों, तो आज हम इसी का एप्लीकेशन इसमें देखते हैं। ठीक है बच्चों, अच्छा एक चीज मैं और बता दूं आपको, आपके मैथ, जो मैथ से बच्चे हैं उनके लिए तो कोई अलग बात नहीं है। इसमें दो चीज आप पढ़ोगे, एक अवकलन पढ़ोगे और एक बच्चों समाकलन पढ़ोगे। जरा देखिएगा, अवकलन का जो बच्चों मतलब होता है, अवकलन का मतलब एक बड़ा सा भाग है, एक बड़ा सा भाग है और इसका एक छोटा सा भाग हमें प्राप्त करना है, तो हम क्या करते हैं, अवकलन करते हैं। और एक छोटा सा भाग हमें पता है और एक बड़ा हमें प्राप्त करना होता है, तब हम क्या करते हैं, समाकलन करते हैं। ठीक है बच्चों, अवकलन जब भी करते हैं डी बाई डी एक्स लिखते हैं, समाकलन में हम ये साइन लगाते हैं। ठीक है बच्चों, तो हम बताएंगे जहां जरूरत पड़ेगी हम आपको बताएंगे, क्योंकि कई ऐसे बच्चे हैं जो बायो ग्रुप से हैं तो उनके लिए दिक्कत होती है, तो आप टेंशन ना लीजिए, हम सारी चीजों को बताएंगे। ठीक है, तो आइए हम लोग अपने मूल टॉपिक पे आते हैं जो हमें आज पढ़ना है। ठीक है, तो हेडिंग बनाइए सब लोग, सतत आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर, सतत आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत बल, सतत आवेश वितरण के कारण के कारण किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर वैद्युत बल, अब बच्चों इसके कारण हम लोग जो कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है इसके कारण हमें वैद्युत बल की गणना करनी है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। हम लोगों ने सतत आवेश वितरण तीन देखा था, एक रेखीय आवेश वितरण देखा था, एक पृष्ठीय आवेश वितरण देखा था और एक आयतन आवेश वितरण देखा था। तो तीन के तीनों के कारण हमें निकालना पड़ेगा। तो इसमें सबसे पहले हम हेडिंग बनाते हैं रेखीय आवेश वितरण के कारण। रेखीय आवेश वितरण के कारण, रेखीय आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर वैद्युत बल, किसी बिंदु पर वैद्युत बल, रेखीय आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत बल। ठीक है बच्चों, इसके बारे में आज हमें देखना है। आइए देखते हैं। रेखीय आवेश वितरण, ये एक रेखा है और इस पर अगर चार्ज समान रूप से ऐसे फैला है तो उसे हम कहेंगे रेखीय आवेश वितरण। अगर इसकी बच्चों लंबाई क्या माने, एल माने, तो ये इसकी लंबाई एल और इस पर जो आवेश की मात्रा है क्यू। तो आप जानते हो रेखीय आवेश वितरण में क्या होता है। अगर ये बच्चों रेखीय आवेश वितरण है, आवेश वितरण है, तो हमने बताया था कि रेखीय आवेश वितरण में अगर एकांक लंबाई पर हम निकालें तो क्या होता है, रेखीय आवेश घनत्व होता है। रेखीय आवेश घनत्व, linear charge डेंसिटी। ठीक है बच्चों, ये क्या है, linear charge डेंसिटी। अब जानते हो linear charge डेंसिटी को आप लैम्डा से दिखाते हो, तो लैम्डा बराबर अगर आप देखो तो क्या क्यू बाई एल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्यू बाई एल। लेकिन बच्चों अगर यही छोटी सी लंबाई के लिए ले ले तो क्या होता है, छोटी सी लंबाई के लिए तो यही लैम्डा बराबर क्या होगा, डी क्यू बटे क्या होगा, डी एल। मैं समझाता हूं, जरा समझिएगा। ये एक आपका रेखा है, इस पर आवेश ऐसे फैला है, इसकी लंबाई बच्चों कितनी है, एल है, एल लंबाई है। लेकिन अब यहीं पर अगर हम एक छोटा सा खंड लेते हैं, एक छोटी, एक, एक चीज याद रखिएगा, जिसके आगे डी लग जाए वो हमेशा स्मॉल चीज को हमेशा क्या कहते हैं, रिप्रेजेंट करता है, एक छोटे से चीज को। तो अब यहाँ पर अगर हमने इतना लंबाई मान लो ले लिया बच्चों, ये लंबाई, और ये लंबाई कितनी है बच्चों, डी एल, कितनी है, डी एल। अब ये बताओ एक छोटी सी लंबाई हमने ले लिया तो एक इस छोटी सी लंबाई में आवेश का जो मात्रा होगा वो भी तो छोटा होगा। बताइए, अगर आपने क्या किया कि कहते हैं एक लंबाई एल है, बड़ा सा राड है, उसकी लंबाई एल है और उसके एक छोटे से भाग को आपने कंसीडर किया, तो मान लो ये बोर्ड है, इस बोर्ड पर ढेर सारे आवेश फैले हैं। अगर हम यहाँ पर इतना दूरी हम ले, एक छोटा सा क्या कहते हैं क्षेत्रफल ले, तो इसमें तो छोटा सा मात्रा ही तो उपस्थित होगा।
अगर इंडिया है, इंडिया में ढेर सारे लोग हैं, अगर इंडिया का एक छोटा सा हिस्सा हम कंसीडर करें तो इंडिया की जितनी जनसंख्या है उसका एक छोटा ही भाग तो आपको मिलेगा। बताइए, अगर इंडिया में सवा सौ करोड़ लोग हैं, अगर वहां उस पूरे इंडिया का एक छोटा सा भाग हम उठा लें तो उस इंडिया का एक छोटा सा भाग का छोट कम ही लोग तो मिलेंगे वहां पे, दस बीस तीस ऐसे ही लोग तो मिलेंगे। तो ऐसे ये लंबाई है, अगर एक छोटा सा लंबाई है तो उस छोटे से लंबाई में आवेश क्या होगा, छोटा सा होगा। और यहाँ पर अब इसका घनत्व तो निकालें तो क्या होगा, D Q upon D L होगा। और ये चीज हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, बताया था ना। तो आइए जो हमारा मेन मुद्दा है वो देखते हैं। ये रेखीय आवेश वितरण है। इस रेखीय आवेश वितरण से अब इस कारण, इसके कारण किसी बिंदु पर, मतलब यहां से आर दूरी पर हम एक बिंदु लेते हैं और यहां पर आवेश कितना है, क्यू not. इस पर बच्चों आवेश कितना है, क्यू है। ये रेखीय आवेश वितरण है, इस पर आवेश कितना है, क्यू, और यहाँ पर आर दूरी पर एक आवेश रखा क्यू not. तो इन दोनों आवेशों के बीच क्या लगेगा, बल लगेगा। कौन सा बल लगेगा बच्चों, वैद्युत बल लगेगा। और ये वैद्युत बल कितना होगा, यही हमें क्या करना है, कंसीडर करना है, ज्ञात करना है। अब बच्चों ये बताओ, हम यहाँ पर कूलाम का नियम लगा सकते हैं कि नहीं? लगा सकते हैं बच्चों, लेकिन बस यही है कि कूलाम का जो नियम होता है वो केवल और केवल बच्चों पॉइंट चार्ज के लिए होता है। किस चार्ज के लिए होता है? पॉइंट चार्ज के लिए होता है, पॉइंट चार्ज के लिए, बिंदुवत आवेश के लिए होता है। तो अब बच्चों हम केवल और केवल कूलाम का नियम बिंदुवत आवेश के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये हमारा तो बिंदुवत आवेश है, लेकिन ये हमारा रेखीय आवेश है। हमने कहा था पिछले क्लास में बताया था कि क्या आवेश केवल और केवल बिंदुवत ही हो सकता है, तो हमने कहा था नहीं, आवेश आपका कई शेप में हो सकता है, रेखीय हो सकता है, पृष्ठीय हो सकता है, आयतन हो सकता है, गोलीय हो सकता है, अलग अलग शेप में होगा। लेकिन जब भी हम उसका कंसीडर करेंगे, जब भी हम वहां पे इन चीजों की बात करेंगे, हमेशा उसे पॉइंट चार्ज मानकर ही हम बात करेंगे, बिंदुवत आवेश मानकर। तो अब इस रेखीय आवेश में अगर हमें यहाँ वैद्युत बल निकालना है, F का मान बच्चों निकालना है, तो हमें इसे क्या मानना पड़ेगा, इस वाले को पॉइंट चार्ज बनाना पड़ेगा। अब बच्चों पॉइंट चार्ज बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एक छोटा सा लंबाई लेना पड़ेगा और ये बच्चों कितना dl, एक छोटा सा भाग लेना पड़ेगा और इसकी बच्चों जो लंबाई होगी वो क्या होगी, dl। अगर ये dl होगी तो यहाँ पर आवेश की मात्रा क्या हो जाएगा, dq होगा कि नहीं बच्चों बताओ। अगर हमने यहाँ एक छोटा सा लंबाई dl ले लिया, ये जो लंबाई है ये बच्चों हमने क्या ले लिया, dl ले लिया, तो इस dl लंबाई में क्या आवेश की मात्रा dq होगा। अब ये एक जो dl लंबाई छोटा सा है वो एक पॉइंट चार्ज का काम करेगा, एक क्या किसका काम करेगा, पॉइंट चार्ज का काम करेगा। अब यहाँ आवेश की मात्रा dq और यहाँ पर आवेश की मात्रा क्यू not और इनके बीच की जो दूरी है वो बच्चों कितना है, r है।
अब बच्चों इनके बीच की दूरी आर है, तो हम बच्चों अब लगा सकते हैं। तो जरा अगर हम इसका चित्र बनाए, जरा बच्चों देखो कैसे बनेगा। ये एक छोटा सा लंबाई कितना बच्चों डीएल, यहाँ पर आवेश की जो मात्रा होगी वो बच्चों डीक्यू, और यहाँ से आर दूरी पर क्यू नाट आवेश। अब आवेश ये बच्चों Q1 का काम कौन कर रहा है, डीक्यू कर रहा है, Q2 का काम कौन कर रहा है, क्यू नाट, और इनके बीच की दूरी आर। तो इस पर लगने वाला वैद्युत बल बच्चों कितना होगा, F बराबर one by four pi epsilon naught क्या होता है, Q1 Q2 होगा। तो यहाँ पर क्या ले लेंगे, D Q into Q naught बटे आर स्क्वायर. बताओ बच्चों ये होगा कि नहीं होगा। अब बच्चों यहाँ पर एक चीज की बात करते हैं, ये तो छोटा सा भाग हो गया, ये तो छोटा सा भाग हो गया, लेकिन हमें क्या निकालना है, रेखीय आवेश वितरण के कारण, मतलब इस पूरे एल लंबाई के कारण वैद्युत बल निकालना है। तो हमने बच्चों अभी बताया कि छोटा सा भाग अगर हमें पता हो उसका समाकलन कर देते हैं तो हमें पूरे की पता चल जाता है। अगर ये डीएल लंबाई है हमें पता है, अगर हम इस पूरे का समाकलन कर दे तो हमें पूरे एल लंबाई का क्या हो जाएगा, लगने वाला बल पता चल जाएगा। तो बच्चों कुल अगर हम बल की बात करें तो हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर इस चीज का समाकलन कर देंगे। समाकलन करेंगे तो बच्चों D Q into Q naught बटे आर स्क्वायर. समझ गए बच्चों। अब एक चीज याद रखिएगा, समाकलन में समाकलन केवल उन्हीं चीजों का होता है जो वेरिएबल होते हैं, जिनका मान बदलता है। जो कांस्टेंट होते हैं उसकी हम बात नहीं करते हैं। कांस्टेंट मतलब जैसे अब यहाँ पर अगर आप देखो ये one by four pi epsilon naught है, one by four pi epsilon naught है, तो ये क्या कांस्टेंट होता है, इसका मान हमेशा कितना होता है, नौ गुणे दस घात नौ होता है, ये कांस्टेंट। तो जो कांस्टेंट होता है उसको हम कभी समाकलन नहीं करते हैं, उसको सीधा सीधा बाहर निकाल लेते हैं, हमने निकाल लिया। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर जो आपने आवेश रखा है इसका क्या मान बदलेगा, नहीं बदलेगा, तो ये भी क्या हो गया बच्चों, कांस्टेंट। तो क्यू नाट को हम बच्चों बाहर निकाल लिए तो ये भी क्या हो गया, क्यू नाट। अब बच्चों बताओ क्या यहाँ से ये जो दूरी है, क्या ये दूरी बदलेगा? नहीं, जितना दिया है न्यूमेरिकल में वही आपकी क्या हो गई, फिक्स वैल्यू हो गई। तो ये आर दूरी क्या है, ये कांस्टेंट है, तो हमने इसको कांस्टेंट के तौर पे इसे बाहर निकाल लिया। अब बच्चों यहाँ समाकलन बचा क्या, यहाँ केवल और केवल डी क्यू बचा। क्या बचा बच्चों, डी क्यू। क्लियर हो बच्चों? अब एक चीज बताओ, अब यहाँ पर हम लैम्डा बराबर D Q upon D L जानते हैं एक छोटे से भाग के लिए। अगर बच्चों हम यहाँ से डी क्यू निकाले तो क्या इसका गुणा करेंगे तो लैम्डा इंटू क्या हो जाएगा, डी एल बराबर क्या हो जाएगा, डी क्यू। यहाँ क्या हो जाएगा, डी क्यू। तो अब बच्चों यहाँ से हम अगर डी क्यू का मान रखें तो यहाँ से क्या हो जाएगा, सीधा सीधा वैल्यू पुट करेंगे, एफ बराबर Q naught upon four pi epsilon naught into R square, और यहाँ समाकलन डी क्यू का मान कितना होगा, लैम्डा इंटू क्या हो जाएगा, डी एल।
यही बच्चों क्या हो जाएगा, रेखीय आवेश वितरण के कारण आपका किसी बिंदु आवेश पर लगने वाला वैद्युत बल हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ये तो वैद्युत बल हो गया, लेकिन हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी ज्ञात करनी है। तो इस बिंदु पर अगर हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करें तो क्या होगा बच्चों, तो हम लोग जानते हैं E बराबर क्या होता है, F अपान क्यू not होता है, यही हम लोगों ने पढ़ा था। यहां से वैल्यू पुट करेंगे, E बराबर F का मान कितना है, Q naught upon four pi epsilon naught into R square समाकलन लैम्डा इंटू डी एल, और ये बच्चों पूरे का बटा क्या होगा, क्यू not. क्या बच्चों अगर हम यहाँ देखें क्यू not से क्यू not क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अगर क्यू not से क्यू not cancel हो गया तो यहाँ ई बराबर क्या बचा, one by four pi epsilon naught into R square up into समाकलन into lambda into D L. तो ये बच्चों क्या हो गया, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो रेखीय आवेश वितरण के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बच्चों कितना हो गया, इतना। ये वैद्युत बल हो गया, ये क्या हो गया, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो उम्मीद करता हूं बच्चों ये चीज आपको समझ में आया होगा। तो ये था क्या रेखीय आवेश वितरण का किसी बिंदु पर वैद्युत बल। अब हमारा जो मेन हेडिंग है वो क्या है, सतत आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत बल। तो सतत आवेश में तीन आवेश वितरण थे, एक रेखीय था, एक पृष्ठीय था, एक आयतन था। रेखीय हम लोगों ने देख लिया, अब हमें क्या देखना है, पृष्ठीय देखना है। ठीक है, तो अगली जो हेडिंग हमारी बनेगी बच्चों वो बनेगा दूसरा, पृष्ठीय आवेश वितरण। पृष्ठीय आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत बल, मतलब सरफेस चार्ज डेंसिटी के कारण, surface charge distribution के कारण किसी पॉइंट चार्ज पर हमें वैद्युत बल निकालना होगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं। देखिए बच्चों, यहां पर अगर देखें तो पृष्ठीय आवेश क्या होता है, एक ये हमने सरफेस ले लिया, ये मान लो ये क्या है, सरफेस है, और ये एक हमने बच्चों सरफेस ले लिया, और इसके सतह पर ऐसे आवेश क्या है, चारों तरफ फैला है, ये आवेश चारों तरफ फैला है। अब ये आवेश चारों तरफ फैला है तो इस पर इसका जो क्षेत्रफल होगा वो कितना होगा, ए होगा। इस पर आवेश की मात्रा क्यू, तो इसका जो रेखीय आवेश घनत्व होगा वो बच्चों कितना, क्यू अपान ए होगा कि नहीं, पिछले क्लास में हमने बताया था, सॉरी इसको सिग्मा से लिखते हैं, तो सिग्मा बराबर क्यू अपान ए होगा। लेकिन अब इसी के कारण यहाँ पर आर दूरी पर अगर क्यू not आवेश रखा हो, तब इस पृष्ठीय आवेश वितरण के कारण, पृष्ठीय आवेश के कारण यहाँ पर लगने वाला बल कितना होगा। ठीक है, तो बच्चों सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक छोटा सा क्षेत्रफल हम कंसीडर करेंगे। हमने एक छोटा सा क्षेत्रफल ले लिया और इस क्षेत्रफल का जो मान है वो बच्चों कितना है, डीएस, डीएस।
ds हमने क्षेत्रफल ले लिया। इस ds क्षेत्रफल में आवेश कितना उपस्थित होगा बच्चों, dq होगा। फिर से समझिए, एक छोटा सा क्षेत्रफल हमने ले लिया, इस क्षेत्रफल का मान कितना है, ds है, और इस छोटे से क्षेत्रफल में आवेश की जो मात्रा होगी वो बच्चों कितना, dq। तो यहाँ पर सिग्मा बराबर अगर मैं निकालूंगा तो क्या होगा, dq अपान क्या हो जाएगा, ds होगा कि नहीं बच्चों। अब यहाँ से अगर मैं dq का मान निकालूं, dq का मान निकालूं तो यहाँ से क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू क्या हो जाएगा, ds हो जाएगा। बताओ बच्चों ये होगा कि नहीं। हमने इसका यहाँ गुणा कर दिया तो dq equal to sigma into ds। अब बच्चों यहाँ से हम लगाते हैं फार्मूला, कूलाम का नियम लगाते हैं, तो F बराबर one by four pi epsilon naught, यहाँ पर आवेश कितना है, dq है, dq है इंटू आवेश कितना, क्यू नॉट अपान बच्चों कितना, आर स्क्वायर। अब फिर बच्चों अगर हमें समा, ये छोटा सा भाग है, अगर हम इसका समाकलन कर दें तो हमें पूरा पता चल जाएगा। तो d q into Q naught upon क्या हो जाएगा बच्चों, आर स्क्वायर। अब बच्चों समाकलन हमेशा कांस्टेंट का करते हैं, तो ये क्या है, कांस्टेंट है, तो बाहर आ जाएगा, तो बाहर आएगा तो one by four pi epsilon naught, ये आर स्क्वायर है, ये भी कांस्टेंट है आ गया, ये क्यू नॉट है, ये भी कांस्टेंट है, तो बच्चों यहाँ क्यू नॉट आ गया, तो बचा कितना बच्चों, डी क्यू। अब बताओ बच्चों यहाँ डी क्यू का मान कितना है, सिग्मा इंटू डी एस। तो बच्चों हम यहाँ से वैल्यू को पुट करते हैं, अगर हम यहाँ से वैल्यू को बच्चों पुट करते हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा, Q naught four pi epsilon naught into R square integration of, यहाँ क्या हो जाएगा, डी क्यू का स्थान पे हम कितना वैल्यू पुट कर देंगे ये, तो सिग्मा इंटू बच्चों क्या हो जाएगा, डी एस। ये बच्चों क्या हो गया, वैद्युत बल हो गया। किसी पृष्ठीय आवेश वितरण के कारण किसी पॉइंट चार्ज पर लगने वाला वैद्युत बल ये हो गया। क्लियर हो बच्चों। हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है तो हम क्या करेंगे, एफ अपान क्या कर देंगे, क्यू नॉट कर देंगे, वैल्यू फिर से बच्चों पुट करेंगे यहाँ पर, तो Q naught upon four pi epsilon naught into R square sigma integration of sigma into D S. और यहाँ पर बच्चों क्यू नॉट, क्या क्यू नॉट से क्यू नॉट कट गया, तो यहाँ से ई बराबर बच्चों आपका बच गया one by four pi epsilon naught, और यहाँ से बच्चों क्या R square sigma integration of sigma into D S. तो ये बच्चों क्या हो गया, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अच्छा इसका मात्रा क्या होगा, न्यूटन प्रति कूलाम। क्या होगा, न्यूटन प्रति कूलाम। ठीक है बच्चों, तो याद रखिएगा बच्चों आपको समाकलन बहुत अच्छे से आना चाहिए। ठीक है, आगे चल के मैं एक आध टॉपिक में समाकलन भी बता दूंगा, ताकि आपको सवाल वगैरह आगे जब आएगा तो मैं बताऊंगा, ताकि आपको सवाल लगाने में दिक्कत ना हो। तो ये पृष्ठीय आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत बल हो गया। अब ये तो हो गया हमारा दो आवेश वितरण कारण हो गया। जो तीसरा आवेश वितरण है वो है हमारा आयतन आवेश वितरण। क्या है, आयतन आवेश वितरण। तो यहां हम लेंगे आयतन आवेश वितरण। आयतन आवेश वितरण के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत बल। तो अब यहां पर केवल और केवल हम क्या लेंगे, आयतन लेंगे।
तो आइए इसे भी देखते हैं बच्चों। देखिए ये एक सरफेस है और इससे हम लोगों ने क्या बना दिया, इसका थ्री डी आयतन। अब यहाँ पर बच्चों इसके पूरी सतह पर ऐसे आवेश चारों तरफ फैला है, पूरी सतह पर, अंदर भी और इसके बाहर भी, कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। ठीक है बच्चों, ये बच्चों कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। अब यहाँ पर इसके कोई बिंदु लीजिए आप, यहां से मान लो यहां से क्यू नॉट आवेश रखा है आर दूरी पर, यहां से, ठीक है। अब इसका क्या कहते हैं, इस पर आवेश की मात्रा कितनी होगी, क्यू होगी। इसका आयतन बच्चों कितना होगा, वी होगा। तो यहाँ पर आयतन आवेश घनत्व कितना होगा, तो क्यू अपान वी होगा। एकांक आयतन में जितना आवेश होता है वही बच्चों कहलाता है रो कहलाता है। तो ये चीज आपका हो गया। लेकिन बच्चों अब इस पर हम ये चीज अप्लाई तब कर सकते हैं जब एक छोटा सा हम आयतन लेंगे, क्योंकि हमें पॉइंट बनाना है। तो हमने एक ये छोटा सा आयतन कंसीडर कर लिया, ये ऐसे एक छोटा सा आयतन हमने ले लिया। एक छोटा सा बच्चों जब हमने आयतन इतना ले लिया बच्चों, एक छोटा सा आयतन, तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ये छोटा सा आयतन कितना होगा, तो ये जो छोटा सा आयतन है वो डीवी होगा। कितना होगा, डीवी। और यहाँ पर आवेश की मात्रा बच्चों कितना होगा, डीक्यू होगा। तो अब इसके कारण यहाँ पर लगने वाला बल हम निकाल सकते हैं। तो जरा देखिए इसका अगर हम रो निकालें तो क्या होगा, डी क्यू अपान क्या हो जाएगा, डी वी हो जाएगा। हमने पिछले भी क्लास में ये चीज बताया था। और यहाँ पर गुणा करेंगे तो बच्चों क्या हो जाएगा, D Q equal to rho into D V, ये होगा कि नहीं। अब यहाँ पर हम वैद्युत बल लगा सकते हैं। अगर हम बच्चों यहाँ वैद्युत बल लगाते हैं तो one by four pi epsilon naught, यहाँ क्या हो जाएगा, D Q into Q naught upon R square हो जाएगा। हम इसका समाकलन करते हैं क्योंकि हमने छोटे से भाग को कंसीडर किया है, लिया है, और हमें इसके पूरे आयतन का, आयतन के कारण लगने वाला क्या कहते हैं यहाँ पर वैद्युत बल निकालना है। तो हम बच्चों इसको क्या कर देंगे, समाकलन कर देंगे। अगर इसका हम समाकलन करेंगे तो one by four pi epsilon naught D Q into Q naught बटे आर स्क्वायर हो गया। अब यहां से इसको हम बाहर लेंगे तो क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught, और यहां से क्या हो जाएगा बच्चों, ये क्या है, कांस्टेंट है तो क्यू नॉट, और ये आर स्क्वायर कांस्टेंट है तो इसको बाहर कर लिया, तो यहाँ क्या बचा बच्चों, डी क्यू। अब बताओ बच्चों डी क्यू का मान कितना है, रो इंटू डी वी है। तो अगर हम यहाँ से वैल्यू बच्चों पुट करें, जरा देखिए, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, Q naught one by four pi epsilon naught into R square, और यहाँ से क्या हो जाएगा बच्चों, वैल्यू पुट करें तो रो इंटू क्या हो जाएगा, डी वी हो जाएगा। डी क्यू का स्थान पे हमने रो इंटू क्या रख दिया, डी वी रख दिया, और ये हो गया। ये बच्चों लगने वाला बल है, ये क्या है, लगने वाला बल है। अब हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है तो F अपान क्या हो जाएगा बच्चों, क्यू नॉट हो जाएगा। तो यहाँ से हम अगर वैल्यू रखें Q naught upon four pi epsilon naught into R square integration of rho into D V बटे क्या हो जाएगा, क्यू नॉट। क्यू नॉट से क्यू नॉट क्या हो गया, कैंसिल हो गया बच्चों। तो यहाँ से ई बराबर हो जाएगा, क्या बचेगा, one by four pi epsilon naught, क्योंकि ये कट गया, एक बचा यहाँ पर, और यह क्या हो जाएगा, R square integration of rho into D V. ये बच्चों क्या हो गया, इसकी वैल्यू हो गई। तो ये बच्चों आयतन आवेश वितरण के कारण किसी बिंदुवत आवेश पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता था। ठीक है बच्चों, तो ये आज का टॉपिक, तो उम्मीद करता हूँ ये चीज आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। अब बच्चों हम लोग देखेंगे डाइपोल के बारे में, अगले क्लास में देखेंगे। ठीक है, तो आप इसे रिवाइज करते रहिए, क्योंकि आप जितना प्रैक्टिस करोगे, रिवाइज करोगे, उतना ही आपका ये चीज बेहतर होगा। ठीक है, तो आप जरूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है, शायद कुछ आपको नया जानने को मिला होगा, और अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, और आप से रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इस चीज़ को शेयर करें, वीडियो को शेयर करें, और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा बताएं, और उनसे भी बोले कि चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे से पढ़ें। ठीक है बच्चों, thank you बच्चों।